नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel G K help with J R B पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और ptet एग्जाम दो हज़ार बीस के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चनों के बारे में। वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। और दोस्तों ये हमारा मॉडल पेपर अट्ठाईस है, इससे पहले सत्ताईस मॉडल पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। अगर वो वाले मॉडल पेपर आपने नहीं देखे तो इनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप देख लीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel G K help with J R B को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस जरूर करें ताकि आप तक हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान का खनिज भंडारों की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? सभी के सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को लाइक जरूर करना। तो याद रखना मित्रों, राजस्थान का खनिज भंडारों की दृष्टि से भारत में दूसरा स्थान है, इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। साथ में याद रखना पहला स्थान किसका है? पहला स्थान है झारखंड का, पहला स्थान है झारखंड का। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम खनिज नीति कब बनाई गई थी? बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। राजस्थान में जो प्रथम खनिज नीति बनाई गई थी वो गई थी मित्रों उन्नीस सौ अठहत्तर में। कब बनाई गई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर में। इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि राजस्थान में दूसरी खनिज नीति कब बनाई गई थी तो याद रखना दूसरी खनिज नीति बनाई गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में और तीसरी खनिज नीति दो हज़ार पंद्रह में बनाई गई थी। तो ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं क्योंकि यहां से क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा धात्विक खनिज बिजली का सर्वोत्तम सुचालक माना जाता है? बिजली का सर्वोत्तम सुचालक माना जाता है चांदी। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही मैं आपको बता दूं, भारत में सर्वाधिक चांदी राजस्थान से निकलती है। कहां से निकलती है? राजस्थान से। भारत की नब्बे परसेंट चांदी का उत्पादन राजस्थान से होता है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में सोने के सर्वाधिक भंडार कहां पर मिले हैं? तो सोने के जो सर्वाधिक भंडार मिले वो मिले मित्रों आनंदपुर भूखिया बांसवाड़ा से। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में ये पूछा भी जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि सोने के सर्वाधिक भंडार आनंदपुर भूखिया बांसवाड़ा से मिले हैं। बाकी बात करें जगतपुरा बांसवाड़ा, बासड़ी गांव दौसा, मुंडियावास अलवर, यहाँ से भी सोने के भंडारे मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा की लंबाई कितनी है?
तो बात करें राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा की लंबाई तो वो है मित्रों चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अभी आपको ध्यान रखना है ये जो अंतर्राज्यीय सीमा है राजस्थान की पांच राज्यों के साथ लगती है। यहाँ पर जो भी फैक्ट बता रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। पंजाब है जो प्रथम राज्य है हमारा पंजाब, इसके साथ लगती है नवासी किलोमीटर। कितनी लगती है? नवासी किलोमीटर, जो कि सबसे कम लगती है। दूसरा मित्रों हरियाणा है, हरियाणा के साथ लगती है बारह सौ बासठ किलोमीटर। कितनी लगती है? बारह सौ बासठ किलोमीटर। तीसरा राज्य है यू पी यानी कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के साथ लगती है आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर। सीमा आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर उत्तर प्रदेश के साथ लगती है। इसके बाद बात करें मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान की सर्वाधिक सीमा लगती है सोलह सौ किलोमीटर, सोलह सौ किलोमीटर। और फिर बात करें गुजरात, तो गुजरात के साथ लगती है एक हज़ार बाईस किलोमीटर। तो ये सभी के सभी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में मिलते हैं, तो आपको ये फैक्ट याद रहने चाहिए। बाकी बात करें एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो कि पाकिस्तान के साथ लगती है। ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस का जो प्री बीएसटीसी का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा किस राज्य के साथ लगती है? तो सर्वाधिक जो अंतर्राज्यीय सीमा लगती है वो लगती है मध्य प्रदेश राज्य के साथ। इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। सर्वाधिक मध्य प्रदेश के साथ मतलब सोलह सौ किलोमीटर लगती है और न्यूनतम लगती है पंजाब के साथ मतलब नवासी किलोमीटर। चलिए सातवां क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में किसको ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों प्राचीन काल में अगर बात करें ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता था आहाड़ उदयपुर को, आहाड़ उदयपुर को। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाए कि वर्तमान समय में ताम्र नगरी के नाम से किसको जाना जाता है? तो खेतड़ी झुंझुनू को जाना जाता है। किसको? खेतड़ी झुंझुनू को। और ताम्र नगरी सभ्यता की जननी कहते हैं गणेश्वर सभ्यता सीकर को। तो ये तीनों फैक्ट आपको याद रहने चाहिए। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है, जिस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह है, बताइए दोस्तों सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा किस जिस जिले से गुजरती है? ऑप्शन आपके सामने जोधपुर, जैसलमेर, धौलपुर, नागौर। तो दोस्तों ये गुजरती है जैसलमेर से, इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा तांबा गलाने का संयंत्र है हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारत का सबसे बड़ा तांबा गलाने का संयंत्र हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ये स्थित है खेतड़ी झुंझुनू में। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है जो कि धौलपुर जिले से बड़ा है। बताइए दोस्तों, आपको मैं बता दूं जैसलमेर है ये राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है और इसका क्षेत्रफल है अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर। और धौलपुर है मित्रों राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला और इसका क्षेत्रफल है तीन हजार चौंतीस वर्ग किलोमीटर। धौलपुर से जैसलमेर है बारह पॉइंट छियासठ गुना बड़ा। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दर्जी समुदाय के आराध्य देवता संत पीपाजी की समाधि किस दुर्ग में स्थित है? ध्यान देना, ये आपको ध्यान रखना है, दर्जी समुदाय के आराध्य देव कौन है? संत पीपाजी, और इनकी समाधि है वो है गागरोन दुर्ग में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। और ये गागरोन दुर्ग है ये झालावाड़ में स्थित है, भटनेर दुर्ग हनुमानगढ़ में स्थित है, गजनेर दुर्ग बीकानेर में स्थित है, जूनागढ़ दुर्ग भी बीकानेर में स्थित है। ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस बादशाह ने अबुल फजल के बड़े भाई फेजी से गागरोन दुर्ग में भेंट की थी? अबुल फजल के बड़े भाई फेजी से किस बादशाह ने गागरोन दुर्ग में भेंट की थी? ऑप्शन आपके सामने बाबर ने, अकबर ने, औरंगजेब ने, शाहजहां ने। तो अकबर ने भेंट की थी गागरोन दुर्ग में, इसका ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है कि अकबर ने गागरोन दुर्ग बीकानेर के किस राजा को जागीर के रूप में दिया था? तो दोस्तों गागरोन दुर्ग अकबर ने बीकानेर के राजा पृथ्वीराज राठौड़ को जागीर के रूप में प्रदान किया था। इसका ऑप्शन बी राइट है। पृथ्वीराज राठौड़ जिन्हें पीथल के नाम से जाना जाता है, पाथल और पीथल कन्हैयालाल सेठिया की रचना है। पाथल महाराणा प्रताप को कहा जाता है, पीथल कहा जाता है पृथ्वीराज राठौड़ को। और पृथ्वीराज राठौड़ की एक महत्वपूर्ण रचना है वेली कृष्ण रुक्मिणी री, ये एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चंद्रभागा मेला राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों चंद्रभागा मेला राजस्थान के झालावाड़ जिले में आयोजित किया जाता है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा स्थान है जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? तो दोस्तों विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ, कुंभा मेल, ये तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है। तो इसका डी ऑप्शन राइट जो है मोती मेल है, ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है नहीं है। अगला क्वेश्चन है, अजमेर नगर की स्थापना के पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों बात करें अजमेर नगर की स्थापना से पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी थी सांबर। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा त्योहार श्रावण के महीने में नहीं आता है? बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा त्योहार है जो श्रावण के महीने में नहीं आता है? तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट हो जाए, जन्माष्टमी सावन के महीने में नहीं आता है। जन्माष्टमी कब आती है? तो भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को, ये आपको ध्यान रखना है, भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को जन्माष्टमी आती है। बाकी बात करें नाग पंचमी, श्रावण कृष्ण पंचमी, इस दिन नागों की पूजा की जाती है। और नाग पंचमी का जो मेला है वो है जोधपुर का फेमस, जोधपुर में बढ़ता है, ये आपको ध्यान रखना है। और तीज आती है मित्रों श्रावण शुक्ल तीज को, और तीज की सवारी जयपुर की प्रसिद्ध है। रक्षाबंधन आती है मित्रों श्रावण पूर्णिमा को। तो ये फैक्ट आपको याद रखने हैं क्योंकि त्योहारों से संबंधित एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा थे मित्रों महाराजा तख्त सिंह। इसका ऑप्शन सी राइट है। क्वेश्चन दोस्तों एक ऐसा भी पूछा जाता है कि जब राजस्थान का एकीकरण हुआ था उस समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो आपको याद रखना है महाराजा हनुमंत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस ऐतिहासिक स्मारक को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? राजस्थान के किस ऐतिहासिक स्मारक को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? तो दोस्तों याद रखना जंतर मंतर वेधशाला है जो कि जयपुर में स्थित है, इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है। ये जो जंतर मंतर वेधशाला इसका निर्माण करवाया था सवाई जय सिंह द्वितीय ने। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया कि जंतर मंतर वेधशाला का निर्माण किसने करवाया, तो आपको याद रखना है सवाई जय सिंह द्वितीय ने। पूरे भारत में पांच स्थानों पर जंतर मंतर वेधशालाओं का निर्माण करवाया था। ये पांच स्थान है मित्रों, कौन कौन से? एक तो है दिल्ली, दूसरा है मथुरा, तीसरा उज्जैन, चौथा है बनारस और पांचवा है जयपुर। तो ये पांचों स्थान आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा जिला फड़ चित्रांकन के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये तो आसान क्वेश्चन है, फड़ चित्रांकन के लिए फेमस जिला है भीलवाड़ा, इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देलवाड़ा मंदिरों के समूह में कितने मंदिर है? तो दोस्तों बात करें देलवाड़ा मंदिरों के समूह में तो पांच मंदिर है, इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। चलिए बाईसवां क्वेश्चन है, जयपुर नगर की स्थापना के समय वहां का प्रमुख वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था? बताइए दोस्तों, जयपुर नगर की स्थापना के समय वहां का प्रमुख वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था?
तो दोस्तों इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। जयपुर नगर का जो वास्तुकार था वो था विद्याधर भट्टाचार्य। बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। और जयपुर नगर की स्थापना कब हुई थी, ये डेट आपको याद रखनी है। जयपुर नगर की स्थापना हुई थी अठारह नवंबर सत्रह सौ सत्ताईस में। कब हुई थी? अठारह नवंबर सत्रह सौ सत्ताईस में। किसके द्वारा की गई थी जयपुर नगर की स्थापना? सवाई जय सिंह द्वितीय के द्वारा। ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, गणेश्वर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये जो गणेश्वर सभ्यता स्थल है यह राजस्थान के सीकर जिले में स्थित है। इसका ऑप्शन सी राइट है हो जाएगा। किस नदी के किनारे स्थित है ये? कांटली नदी के किनारे। ये आपको ध्यान रखना है, कांटली नदी के किनारे। ये जो गणेश्वर सभ्यता स्थल है इसे ताम्र नगरी सभ्यता की जननी कहा जाता है। ओके, ये आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि किस सभ्यता स्थल को ताम्रनगरी सभ्यता की जननी कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है गणेश्वर सभ्यता स्थल। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे राजस्थान के कबीर के नाम से जाना जाता है? राजस्थान के कबीर के नाम से जाना जाता है दादू दयाल को। किसको? दादू दयाल को। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अकबर ने प्रताप को समझाने के लिए सर्वप्रथम किसे भेजा था? तो दोस्तों बात करें मुगल सम्राट अकबर था, इन्होंने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए सर्वप्रथम भेजा था जलाल खां को। जलाल खां कोरची, इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों ट्रिक से याद रख सकते हैं, जो अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए चार व्यक्ति भेजे थे उन्हें आप जमा भट्टो इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। सबसे पहले जलाल खां कोरची, फिर मानसिंह, फिर भगवान दास, फिर टोडरमल। तो ये चारों आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से ताम्रपत्र से रानी कर्मावती द्वारा जौहर के प्रमाण मिलते हैं? तो दोस्तों पूर्व ताम्रपत्र है, इसके द्वारा रानी कर्मावती द्वारा जौहर किए जाने के प्रमाण मिलते हैं। इसका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, पूर्व ताम्रपत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजविनोद का रचयिता कौन था? बताइए दोस्तों, राजविनोद का रचयिता कौन था? तो आपको याद रखना है सदाशिव भट्ट राजविनोद का रचयिता था। साथ में याद रखिए दोस्तों, आपने सुना होगा वीर विनोद का रचयिता कौन था? तो वीर विनोद का रचयिता था मित्रों श्यामल दास। श्यामल दास जिनका संबंध भीलवाड़ा से था, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अड़तीस में जयपुर राज्य प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ? बताइए दोस्तों, उन्नीस सौ अड़तीस में जयपुर राज्य प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन मित्रों जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में आयोजित हुआ था। इसका ऑप्शन सी राइट है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने पांच जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का प्रशासन किस सरकार को सौंपा था? ध्यान देना दोस्तों, भारत सरकार ने पांच जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो सिरोही का प्रशासन है यह बंबई सरकार को सौंपा था। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है, बागड़ के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में यह पूछा गया है। बागड़ के गांधी के रूप में किसको जाना जाता है? तो इसका ऑप्शन सी राइट हो जाए, भोगीलाल पांड्या को बागड़ के गांधी के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर आपको और बता देता हूं दोस्तों, मेवाड़ के गांधी माणिक्यलाल वर्मा कहलाते हैं और राजस्थान के गांधी कौन कहलाते हैं? इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, राजस्थान के जो गांधी है वो कहलाते हैं गोकुल भाई भट्ट। कौन कहलाते हैं? गोकुल भाई भट्ट। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। इकतीसवां क्वेश्चन है, स्वतंत्रता सेनानी एवं राजनीतिज्ञ नगेंद्र बाला किस शहर से संबंधित है? तो बात करें स्वतंत्रता सेनानी एवं राजनीतिज्ञ नगेंद्र बाला की, तो ये कोटा शहर से संबंधित है। इसका ऑप्शन बी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? बताइए दोस्तों, आभूषण से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलता है, तो आपको याद रखना है जो चंपाकली आभूषण है यह गर्दन में पहना जाता है। इसका ऑप्शन डी राइट है। मित्रों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। क्वेश्चन है कि राजस्थान की कौन सी जगह दाबू प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है? तो दाबू प्रिंट के लिए फेमस जो स्थान है वो है अकोला। इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में राजनीतिक बंदियों को मृत्युदंड किस दुर्ग में दिया जाता था? तो दोस्तों जो प्राचीन काल में राजनीतिक बंदी हुआ करते थे उनको मृत्युदंड दिया जाता था गागरोन दुर्ग में। इसका ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गागरोन किला किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों गागरोन किला है यह जाना जाता है मुस्तफाबाद के अन्य नाम से भी, मुस्तफाबाद। इसका डी ऑप्शन राइट है। ये जो चौमुआगढ़ है मित्रों इसे धाराधारगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। मयूरध्वजगढ़ है इसे मेहरानगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। त्रिकुटगढ़ है इसे सोनार किला या जैसलमेर का किला इस नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, गागरोन दुर्ग में हुए युद्ध को कथानक बनाकर किसने अचलदास खिंचीरी वचनिका लिखी? बताइए दोस्तों, गागरोन दुर्ग में हुए युद्ध को कथानक बनाकर किसने अचलदास खिंचीरी वचनिका लिखी? तो आपको याद रखना है अचलदास खिंचीरी वचनिका लिखी थी शिवदास गार्डन ने। इसका सी ऑप्शन राइट है। सैंतीसवां क्वेश्चन है, किस दुर्ग का निर्माण परमार शासकों के द्वारा सुकड़ी नदी के किनारे करवाया गया?
तो दोस्तों परमार शासकों के द्वारा सुकड़ी नदी के किनारे सुवर्णगिरी दुर्ग का निर्माण करवाया गया था, यानी कि जालोर का जो किला है इसका निर्माण परमार शासकों ने करवाया था। किस नदी के किनारे? सुकड़ी नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर जिले का क्षेत्रफल कितना होगा यदि वह राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का सात पॉइंट नौ छह प्रतिशत अंश रखता है? तो दोस्तों सात पॉइंट नौ छह प्रतिशत अंश राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का रखता है बीकानेर जिला, तो इसका क्षेत्रफल होगा सताईस हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य के निम्न में से कौन से जिले की सीमा रेखा गुजरात राज्य के साथ सबसे कम लगती है? दोस्तों राजस्थान राज्य का जिला बाड़मेर है, इसकी गुजरात राज्य के साथ सबसे कम सीमा लगती है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, तांबा प्राप्त करने के प्रमुख क्षेत्र है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। खेतड़ी और सिंगाना ये दो क्षेत्र है झुंझुनू में, खोदरीबा अलवर में, बीदासर बीकानेर में। यहाँ से क्या है, तांबा प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक किस किस्म का लोहा निकाला जाता है? बताइए दोस्तों, राज्य में सर्वाधिक किस किस्म का लोहा निकाला जाता है? तो हेमेटाइट किस्म का राज्य में सर्वाधिक लोहा निकाला जाता है, इसका ऑप्शन बी राइट है हो जाएगा। ये जो हेमेटाइट किस्म का लोहा है ये पचहत्तर प्रतिशत राजस्थान में निकाला जाता है। और दो नंबर पर है मैग्नेटाइट जो कि पच्चीस प्रतिशत निकाला जाता है। तो इसका ऑप्शन बी राइट है। बयालीसवां क्वेश्चन है कि राज्य में लोहे के सर्वाधिक भंडार कहाँ पर है? तो राज्य में लोहे के जो सर्वाधिक भंडार है वो है मोरिजा बानोला जयपुर में। इसका ऑप्शन ए राइट है। बाकी बात करें नीमला, रायसेला, दौसा, नीम का थाना सीकर, नाथरा की पाल, थुरुंडेर उदयपुर, यहाँ से भी लोहा मिलता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मिलने वाली सबसे उच्च गलनांक की धातु है। तो बात करें राजस्थान में मिलने वाली सबसे उच्च गलनांक की धातु तो उसका नाम है टंगस्टन। इसका ऑप्शन सी राइट है। और ये जो टंगस्टन है इसका अयस्क होता है वुल्फ्रेमाइट। क्या होता है? वुल्फ्रेमाइट। ये याद रखना दोस्तों, एग्जाम में ये पूछा गया है बहुत बार। और दोस्तों ये जो टंगस्टन है इसका इस्तेमाल होता है बिजली बल्ब के फिलामेंट बनाने में। और राजस्थान में इसकी एकमात्र खान है डेगाना नागौर में। कहाँ स्थित है? टंगस्टन की एकमात्र खान डेगाना नागौर में। और ये भारत की भी एकमात्र खान है। अगला क्वेश्चन है, डोडगढ़ या दुलरगढ़ के नाम से किस दुर्ग को जाना जाता है? तो दोस्तों डोडगढ़ या दुलरगढ़ के नाम से जाना जाता है गागरोन दुर्ग को। इसका ऑप्शन सी राइट है, गागरोन दुर्ग झालावाड़, रणथंभौर दुर्ग सवाई माधोपुर, भटनेर दुर्ग हनुमानगढ़। ये आपको पता होना चाहिए कौन सा दुर्ग किस जिले में स्थित है, क्योंकि सीधा सा क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने बुलंद दरवाजा किस दुर्ग में बनवाया था? तो दोस्तों औरंगजेब ने बुलंद दरवाजा का निर्माण है गागरोन दुर्ग में करवाया था। इसका ऑप्शन सी राइट है। अगला क्वेश्चन है, राज्य का सातवां संभाग है। तो दोस्तों राज्य का जो सातवां संभाग है वो है मित्रों भरतपुर। इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ये जो भरतपुर संभाग है इसका गठन हुआ था चार जून दो हज़ार पाँच को। कब हुआ था? चार जून दो हज़ार पाँच को भरतपुर संभाग का गठन हुआ था और इसमें चार जिले है। ये चार जिले कौन कौन से हैं? भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर, करौली। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि हनुमानगढ़ को पृथक जिला कब बनाया गया? तो दोस्तों बात करें हनुमानगढ़ की तो ये श्री गंगानगर से अलग होकर एक नया जिला बना था बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में हनुमानगढ़ को श्री गंगानगर से अलग करके एक नया जिला बनाया। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा संभाग कौन सा है? ध्यान देना, जनसंख्या की दृष्टि से जो राज्य का सबसे छोटा संभाग है तो वो वो है मित्रों कोटा। इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो आपको ध्यान रखना है सबसे बड़ा संभाग है जनसंख्या की दृष्टि से जयपुर। कौन सा है? जयपुर। और साथ में बात करें क्षेत्रफल की तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग है मित्रों जोधपुर संभाग और सबसे छोटा संभाग है भरतपुर संभाग। ये भी आपको याद रखना है। उनचासवां क्वेश्चन है, राजस्थान का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? जयपुर जिला है। इसका सी ऑप्शन राइट है। और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है जैसलमेर। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, क्षेत्रफल में तो जैसलमेर सर्वाधिक क्षेत्रफल रखता है, लेकिन जनसंख्या जैसलमेर की सबसे कम है राजस्थान में। और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा जिला भरतपुर संभाग में नहीं है? तो अभी मैंने आपको बताया कि चार जून दो हज़ार पाँच को भरतपुर संभाग का गठन हुआ था, जो कि राज्य का सातवां संभाग है और इसमें चार जिले आते हैं। चार जिले कौन कौन से? भरतपुर, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर। अलवर जिला है ये जयपुर संभाग में आता है। किस संभाग में आता है अलवर जिला? जयपुर संभाग में। जयपुर संभाग में पांच जिले आते हैं, जयपुर, दौसा, अलवर, सीकर, झुंझुनू। ये आपको ध्यान रखने हैं। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट पचास क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके इन पचास क्वेश्चनों में से कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और प्री बीएसटीसी और ptet एग्जाम से रिलेटिव आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। और मेरे साथ जुड़ने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
चलिए बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन बी राइट था, बाला किला राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करो। चलिए आप बा, बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day के बारे में। आज का क्वेश्चन है कि जालोर दुर्ग के प्रथम द्वार का क्या नाम है। प्रथम द्वार कह सकते हैं या मुख्य द्वार, इसका नाम आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है पांडुपोल, अखेपोल, सूरजपोल, गणेशपोल। तो इसका कमेंट बॉक्स में जवाब आप जरूर दें। आपको ये वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।